जी हाँ नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे यहाँ पे पोस्ट ऑफिस रिक्रूटमेंट का जो नया नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट यानी कि डाक विभाग, या फिर मैं अगर कहूँ GDS post office engagement recruitment 2024। अभी अभी मैं अगर बात करूँ यहाँ पे करंट एट प्रेजेंट जो सिनेरियो चल रहा है यहाँ पे, मतलब एक तरीके से कोई भी भर्ती नहीं निकली हुई है, इलेक्शन का टाइम चल रहा है और यहाँ पे जो मोस्टली वैकेंसीज है वो या तो रद्द कर दी गई है या फिर पोस्टपोन्ड कर दी गई है, जो कि दो तीन महीने पहले कुछ भी नहीं होने वाला है। जून से पहले किसी भी वैकेंसी का कोई भी स्टेप मतलब आगे नहीं बढ़ाया जाएगा, या तो फॉर्म की बात करूँ फॉर्म भरवा लिया जाएगा या फिर फॉर्म को भी पोस्टपोन कर दिया जाएगा। लेकिन फिलहाल इसी दौरान यहाँ पे नई वैकेंसी पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट की डिपार्टमेंट की तरफ से निकली हुई है और ये वैकेंसी जो निकली हुई है इसका कोई एग्जामिनेशन नहीं होगा, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, सीधी भर्ती है। और ये वैकेंसी महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए है। यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगा कॉर्नर में और ये सभी स्टेट में है, चाहे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, महिला हो या पुरुष अभ्यर्थी हो, सभी जगह यहाँ पे ये वैकेंसी अवेलेबल रहने वाली है। पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी जो है ये दो महीने पहले यहाँ पे निकाली गई थी, लेकिन किसी कारणवश इसको पोस्टपोन्ड कर दिया गया था। ये वैकेंसी थी आठ हज़ार के करीब, लेकिन अभी यहाँ पे तेरह हज़ार पाँच सौ पचास पदों पे ये रिक्रूटमेंट निकली हुई है। पूरी डिटेल डिस्कशन करेंगे, नोटिफिकेशन शेयर करेंगे, साथ ही साथ अप्लाई करके भी आपको बता दिया जाएगा इस चैनल के माध्यम से। सबसे पहले मैं बात करूँ यहाँ पे इसमें नोटिफिकेशन में डिस्क्रिप्टिव नोटिफिकेशन पे आपको जाना है, वो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप देख सकते हो। मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दूँ, ये वैकेंसी यहाँ पे Indian post office GDS online engagement recruitment, postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard, postman के अलावा पोस्ट मास्टर वाली वैकेंसी भी इसमें शामिल रहेगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा पदों पे पूरा डिटेल डिस्कशन। इसके अलावा यहाँ पे ये जो वैकेंसी है इसका लिंक मैं नीचे प्रोवाइड करवा दूंगा। स्टेट वाइज लिस्ट देखा जाए इसकी तो स्टेट वाइज लिस्ट भी देख सकते हो किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज अवेलेबल है, ये सारी लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। साथ ही साथ यहाँ पे आप ध्यान रखना ये महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर बात करें एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा postal assistant, sorting assistant grade second के लिए यहाँ पे किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपकी बारहवीं क्लास होना अनिवार्य है, यानी कि ट्वेल्थ क्लास पास अगर आप हो तो आप यहाँ पे पोस्टल असिस्टेंट, शॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ पोस्ट मास्टर वाली, पोस्ट मास्टर वाली जो वैकेंसी है उसमें जनरल कैटेगरी में बैचलर डिग्री होना अनिवार्य है और इसका यहाँ पे एग्जामिनेशन लिया जाएगा। तो ये आप थोड़े टाइम के लिए भूल जाओ क्योंकि यहाँ पे इसका एग्जामिनेशन थोड़ा लेट किया जाएगा इलेक्शन के बाद में। ये दोनों वैकेंसी है, इनका मेरिट बेस्ड सिलेक्शन है, चाहे मैं बात करूँ एमटीएस की या पोस्टल असिस्टेंट, शॉर्टिंग असिस्टेंट डाक विभाग में जो निकली है उसके बारे में टेंथ क्लास एमटीएस के लिए रखा गया है। साथ ही साथ अगर बात करें यहाँ पे सैलरी पैकेज के बारे में, अभी करंट में क्या सैलरी मिल रही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोस्ट मास्टर को सबसे ज़्यादा सर्वाधिक तीस हज़ार के अराउंड यहाँ पे पच्चीस से छब्बीस हज़ार के, और जो ग्रेड पे है वो भी यहाँ पे अड़तीस सौ बयालीस सौ के आसपास रहता है। पोस्टमैन मेल गार्ड का यहाँ पे चौबीस सौ पच्चीस सौ के करीब, चौबीस सौ के करीब यहाँ पे ग्रेड पे, और पोस्टल असिस्टेंट की अगर मैं बात करूँ वो इसी में ही आता है। फिलहाल यहाँ पे जो पोस्टल असिस्टेंट की पोस्ट है इसको आप एक तरीके से एमटीएस कैटेगरी में कर सकते हो। और यहाँ पे ये जो सैलरी इसकी है वो 18 से बीस हज़ार स्टार्टिंग महीने प्रोबेशन होने के बाद में। अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे 25 मई 2024 से पहले पहले कर सकते हो। और इंपॉर्टेंट डेट्स में रिजल्ट डेट जो अनाउंस किया जाएगा, मेरिट लिस्ट जो आएगी वो जुलाई महीने के लास्ट वीक में रहेगी। डेट्स चेंज हो सकती है, फिलहाल अभी कोई डेट चेंज नहीं है, ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक। लेकिन इलेक्शन की वजह से अगर वापस चेंज होता है इस वैकेंसी में भी हर वैकेंसी की तरह, तो फिर मैं आगे बता दूंगा आपको। फिलहाल 25 मई आप मान के चलिए। फॉर्म हो सकता है अभी वापस से आपका फॉर्म यहाँ पे डिसेबल कर दिया जाए या फिर डीएक्टिवेट कर दिया जाए लिंक को। फिलहाल अभी एक्टिवेट है तो आप अप्लाई कर लीजिए, नीचे लिंक दिया गया है। धन्यवाद।